नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल नीड टू नो पर। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता होगा, 7 तारीख को हमारा vikram lander चंद्रमा की सतह पर उतरने वाला था, लेकिन किसी तकनीकी खामियों की वजह से हमारा संपर्क उससे टूट गया और ISRO के साइंटिस्ट अभी तक उससे संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं। जहां तक खबरों की माने, हमारे orbital ने vikram lander से संपर्क किया है। जी हाँ दोस्तों, ISRO के साइंटिस्टों का कहना है कि हमारे vikram lander ने orbital से अभी तक 4 बार संपर्क किया है, लेकिन यह संपर्क इतना छोटा है कि ये जुड़ते ही टूट गया है। इसी दिक्कत की वजह से हमारे साइंटिस्ट अभी तक vikram lander से डाटा नहीं निकाल पाए हैं, जिसकी मदद से वो ये जान सकें आखिर क्या कमी हुई थी जिसकी वजह से हमारा संपर्क vikram lander से टूट गया था। अगर हम बात करें ISRO के चीफ k sivan की, उन्होंने कहा है कि हम हर हालत में vikram lander से संपर्क करके ही रहेंगे। इसी की वजह से ISRO के साइंटिस्ट अब एक ऐसा कदम उठाने वाले हैं जिसकी वजह से उन्हें थोड़ा नुकसान भी हो सकता है। दोस्तों, ISRO के साइंटिस्टों का ये कहना है, विक्रम की हार्ड लैंडिंग के बाद विक्रम का जो एंटीना है वह चंद्रमा की सतह की तरफ हो गया है, जिसकी वजह से vikram lander जो सिग्नल भेज रहा है वो orbital के पास पूरी तरीके से नहीं पहुंच पा रहा है। या तो हम ये भी कह सकते हैं कि orbital अपनी कक्षा में घूमते हुए उसकी दूरी अब vikram lander से थोड़ी दूर हो गई है, जिसकी वजह से वह संपर्क ठीक से नहीं कर पा रहा है। इसी के चलते ISRO के साइंटिस्टों ने यह फैसला लिया है कि वह अब orbital को चंद्रमा के और नज़दीक लेके जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब ये है कि अभी जिस कक्षा में orbital हमारा घूम रहा है अब उसकी कक्षा को थोड़ा चंद्रमा के और नज़दीक कर देंगे। और ऐसा करने का कारण यह है, जो सिग्नल vikram lander भेज रहा है वह क्या पता orbital बिल्कुल सही तरीके से पकड़ ले। लेकिन दोस्तों, इसके चलते हमें नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। जब हम अपने orbital को चंद्रमा की सतह के पास लेके जाएंगे तो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण हमारे orbital को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा, जिसकी वजह से orbital को अपने ईंधन का इस्तेमाल करना पड़ेगा और वो उसकी मदद से चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के विपरीत जाना शुरू कर देगा और इससे हमारे orbital का फ्यूल भी कम होगा और उसकी वजह से हमारे orbital की लाइफ भी कम हो जाएगी, क्योंकि हमारे orbital की लाइफ पूरी तरीके से फ्यूल पर निर्भर करती है। chandryaan 2 के शुरू होने से पहले हमारे ISRO के साइंटिस्टों ने यह कहा था कि हमारा orbital चंद्रमा की कक्षा के चक्कर 1 साल तक लगाएगा, लेकिन कुछ दिन पहले साइंटिस्टों ने यह बताया कि अब हमारा orbital 7 साल तक या 7.5 साल तक चंद्रमा की कक्षा का चक्कर लगा सकता है। तो इसलिए दोस्तों, जब हमारा orbital चंद्रमा के पास जाएगा तो उसे अपने ईंधन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों, अगर यह कदम उठाने के बाद हमारे orbital का संपर्क vikram lander से हो जाता है तो इसमें हमारे लिए कोई नुकसान की बात नहीं है। लेकिन अगर यह कदम उठाने के बाद भी हमारा संपर्क vikram lander से नहीं होता है तब ये हमारे लिए बहुत बड़ी नुकसान की बात है। लेकिन हम उम्मीद करेंगे कि हमारा संपर्क vikram lander से हो जाए। अब आप में से कई लोगों के दिमाग में यह सवाल घूम रहा होगा कि आखिर हमें इतनी जल्दीबाजी किस बात की है। दोस्तों, बात यह है कि हमारा vikram lander सोलर पैनल के ऊपर काम करता है और चंद्रमा का एक दिन धरती के 14 दिन के बराबर है और इसका मतलब ये है धरती के दिन के हिसाब से चंद्रमा पर सूरज की रोशनी 14 दिन तक रहेगी और 14 दिन के बाद वहां पे रात हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों रात होने के बाद चंद्रमा की सतह का तापमान -180 डिग्री तक चला जाता है और हमारे vikram lander में लगे उपकरण इस तापमान में काम करने के लायक नहीं बने हैं। इसकी वजह से हमें यह नहीं पता है कि 14 दिन की रात के बाद क्या हमारा vikram lander काम कर सकेगा या नहीं। इसी कारण की वजह से हमारे ISRO के साइंटिस्ट vikram lander से संपर्क करने में जुटे हुए हैं। अगर हमारा संपर्क vikram lander से हो जाता है तो हम सारा डाटा धरती पर यानी ISRO के संस्थान में भेज सकेंगे और इस समय ये पता चल सकेगा कि आखिर क्या कारण था जिसकी वजह से हमारा संपर्क vikram lander से टूट गया था। दोस्तों और ऐसी और वीडियो में chandryaan 2 के बारे में जल्द ही डालने वाला हूं, तो पूरी जानकारी के लिए और ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए।